हलो दोस्तों स्वाव है था आपका SK Education में आज मैं Math का Class लेका आया हूं जो platform 3200 जिसमें NTPC Railway के Group D और ALP का पूछे सवाल है चलिए आज हम पहला chapter स्टार्ट करते हैं सबसे पहले RRB NTPC Stage 1 and 2 CVT exam के जो सवाल है उन्हें स्टार्ट करेंगे आर आर भी NTPC के पहला क्लास है आर आर भी NTPC Stage 1 अठाइस माच दो हया सूल सिफ्ट उन्हें पूछे सवाल देखेंगे दोस्तों पहला सवाल दिया हुआ इसमें किसी सब्ता में एक दुकंदा दौरा सैकल के बिकरी नेमें चाट के दौरा девस आइ गई है गुरुवारत में तक फिल कितने सैकल तक आप देख सकते हैं इस चार्ट में गुरुवारत में गुरुवार से रएवडर तक तो बहुत स्पर है गुप प्लस सुक्रवर को देखिए 10 है यह जो संख्या दीवी है इसी के बरावर जहां रुकी हो वही हो जागा सनीवर को देखिए 6 और 8 के बीच मैं यानि के 7 प्लस और राइवर को देखिए 10 अबाद विच मैंने 11 टोटल को जोड़िए 12 बाइस असाथ 29 गारा 40 चालिस जो ऑप्सन सी में है हमारा सही उत्तर 40 होगा और यहीं हमें कुस्टन में निकालने के लिए कहा गया था देखिए गास कुस्टन नमर टू कह रहा है कि वर्ग के 16 के वर्गमूल तरह चार के वर्ग का गयाद किजिए दोसे 16 के वर्गमूल क्या होतां यह 16 के वर्गमूल گुनन फल बोलेसे लिए गुना कितना चार के वर्ग का देखिए देखिए दोस्टन इसका वर्गमूल निकालेंगे क्या होगा चार इसका 16 तो यह जगह 64 जोकि ऑप्सन बी में दिया हुआ है और 64 हमारा सही उत्तर होग देखिएगा सवाल नमर 3 बहुत ही अच्छा सवाल है दोस्तों रूट अंडर 1-sin2 भागा 1-cos2 रूट अंडर है 1-sin2 भाग है 1-cos2 देखिए दोस्तों इस सवाल बताना इस पहले मैं कुछ बताना चाहता हूँ कि 1-sin2 देखिए दोस्तों sin2 theta plus cos2 theta बराबर होता है 1 और sin2 theta बराबर होता है ये cos2 देखिए दोस्तों इसे अच्छा से आप याद रखिएगा ये बहुत ही महत्पून है इसी पर ये कुस्तों दिया हूँ देखिए 1-sin2 theta है 1-sin2 theta का बराबर क्या था cos2 theta 1-cos2 theta यानि sin2 theta इनको बैठा दीए यानि कि root अंडर ये हुग ये cos2 theta theta भागा sin2 theta यूं कह सकते हैं इसे cos2 theta बटा sin2 theta root अंडर यानि root अंडर cot2 theta cos2 theta बटा sin2 theta बराबर होता है cot2 theta ये हो जागा root हटेगा square हटेगा तो cot theta इसका अगर वर्ग कर देंगा या फिर वर्ग मूल कर देंगा तो सिर्फ cot theta बचेगा जिके option A में है सही उत्तर हमारा यही होगा चलिए अगला सबर अगले question कवर देखते है question number 4 question number 4 देखे क्या कहता है कि चकुद्धी ब्याज 8% की वार्षिक दर से निवेस की गई 37005 रुपया एक पुनाग बटा दो वर्ष में कितनी हो जाएगी जबकि ब्याज दर अर्ध वार्षिक संयोजित होता है देखिएगा P यान P से denote करते हम मुंधन को जो 37500 रुपया दी भी है R देखेगा दोस्तो 8% दिया हुआ है और T देखेगा दोस्तो 1 पुनाग 1 बटा 2 यानि कि 3 बटा 2 वर्ष दिया हुआ है और कहता है कि अर्ध वार्षिक दोस्तो अर्ध वार्षिक जब करता है यानि कि साल में 6 मैना 2 वर्ष साल में 2 वर्ष यानि कि यह हो जागा 2 से भाग देदेगा रेट को इसे 2 से उनाग देगा यानि कि 3 वर्ष हो जागा यह देखेगा 4 परसंट हो जागा दोस्तो तो 4 परसंट यानि कि दोस्तो एक बटा 25 देखेगे दोस्तो ये मुलधन होता है ये SI होता है तो यानि कि अगर हम मिस्दन करेंगा तो क्या होगा 26 बटा 25 यह 26 में से दनों गया यानि कि 37,500 का 26 बटा 25 थ्री टाइम कर देंगे त्यूंकि टाइम तीन वर्स है 26 बटा 25 गुना 26 बटा 25 यह एमांट निकालने के लिए है जब हम इसे सॉल्ब करेंगे दोस्तों तो 4218 2.40 आयागा जो कि option A में है सही answer यही होगा इसे सॉल्ब करने के बार चलिए दोस्तों आगे देखते हैं कुस्सन नमर फाइब बहुत अच्छा सवाल है दोस्तों कुस्सन नमर फाइब देखिए कह रहा कॉट यह बराबर बाराबर पांच है तो sin A plus cos A into cos A कितना हुआ देखिए दोस्तों कॉट A बराबर दिया हुआ है 12 फाइब ठीक है दोस्तों तो देखिए दोस्तों कॉट A बराबर बार फाइब इससे हम क्या जानते हैं कि 10 बराबर P बटा B हो तो कॉट यानिक उसको परदेट B बटा P इससे हमको find करना है अपचे H निकालना B तो दिया हुआ है PV दिया हुआ है H नहीं पता तो H हो जागा 13 अच्छा ये 13 कहां साया दोस्तों देखिए ये triplet है triplet है triplet बना ना 5 12 13 ये triplet हो गया दोस्तों इसलिए H 13 इतना basic knowledge आपको रखना पड़े है क्योंकि आप किसी भी previous paper का state बना रहा है तो थोड़ा knowledge रखना पड़ेगा दोस्तों चलिए आगे देखते हैं कि कह रहा है हमें कि sine A plus cos A into cos A यहिए हमें find करने के लिए कह रहा है तो sine A क्या होता है दोस्तों P बटा H कौस से क्या होता है दोस्तो बी बटा एच इन्टू कौस से क्या होता है था साइन कॉपोजिट याने एच बटा पी देखिए अब पी प्लस बी बटा एच इन्टू एच बटा पी देखिए एच एच कड़िया देखिए दोस्तो पी क्या दिया हुआ है बारा प्लस पांच बटा पांच यानि कि दोस्तों यह हो गया 17 बटा पांच इसका सही अंसर होगा जो कि option B में दिया हुआ देखिए दोस्तों चलिए अगले सवाल के वर देखते हैं question नमर 6 एक आदमी 25 परसंट के हानी पर एक गेज को ब्याली सुर्पम बेशता है तो 25 परसंट लाप कमाने के लिए मेज को कितने मुल्य में बेशना हुआ देखिए दोस्तों यह क्या रहा कि 25 परसंट 75 परसंट इकवल दिया हुआ है 4200 25 परसंट घटा देंगा तो 75 हो ना दोस्तों इसलिए अब उसे लाप कमाना है 25 परसंट बराबर वाट तो जब इस तरीका से तो क्रॉस में टिपल करते हैं हम लोग कि फूर्टी टू हंडेड इंटू वान टू फाइव 25 से काटेंगael दोस्तों 3 पर में 25 से काटेंग 5 पर मैं 3 से काटेंग 14 पर मैं यानी 14 पर में 26 यह क्या होगा 7000 जिह हां इसब बहुत हे μέत है इसका कहता है कि दो स्थान, दोस्तों यह एक्स किलोमेटर प्रति घंटा से इधा जा रहा और यह एक्स प्लस 10 किलोमेटर प्रति घंटा से इधा रहा अद देखे यह करा कि धाय घंटे बाद धाय घंटा चलता है यह तो धाय घंटा चलता यह यह यहां पहुंसता है यह यहां पहुंसता है तो इन दोनो क्वाइट कि अब पर दोनकों को दोनों पर तो यह जीर हाई उपर तो ए दूरी रहें śm समय है निकार देजिए जाएगा 110 तो दोनों का चाला गया ना दोस्तो 110 किलोमेटर परती हावर क्या कि हम दोनों का ना पर रहे हैं दोनों को बोल रहे हैं इसलिए दोनों का अब देखिए कि दोनों को चाल 110 किलोमेटर यहां पर दोनों क्या है X km परतिगंट X plus 10 यानिके X plus X plus 10 एक वल दिया हुआ 110 यहीं नाया दोस्तो अब देखिए 2X और यह 10 इधा जागा तो यह घड़ेगा 100 काटियेंके दोस्तो यह 50 आएगा यानिके X बनावर 50 km परतिगंटा तो एक का चाल हो जागा दोस्तो 50 चास, दूसरे के चालो जागा 60 km पती घंटा, जो की option A में दिया हुआ है, अगले question को बढ़ते हैं दोस्तो, question नमर 8, देखिएगा दोस्तो, question नमर 8 कता है, एक आदमी 360 रुपए में 144 संतरे खरीदे है, और 10% का लाप से बेच दिया, अपने परती दर्जन संतरे किस दर्ज से बेचे, देखे दोस्तो बहुत अच्छा सवाल है, 360 रुपए में वो खरीद रहा, कितना 144, यानि कि दर्जन में पूछा है दोस्तो, दर्जन में पूछा है, तो हम एक काम करते हैं, इससे दर्जन में बदल देते हैं, यानि कि 144 संतरे है, तो इससे दर्जन में, यानि कि 12 दर्जन, 110 परशन लाप 10 परशन लाप पर ते 110 विक्रेम लिखना इसलिए 110 तो यह 100 यह 20 कड़ गया दोस्तों यह 12 से 3 बार में 12 से 3 बार में चलिए यह कितना आया दोस्तो 33 33 रुपए परती दर्जन के साब से बिचे कोस्टन नमर 9 देखेगा दोस्तों हो एके लंभाई ऑब कि लंभाई के हैं फैक वर आठ देखें दूस्तों यह कहह रहा है कि ए जो है कि भी एक है ते इसका पर आility कि अधे स्वेंगे आन्यक्राश पांच हो आठ 알त्या है तो बलता है एक्लाम एकलंब हैसे क्या डी है सही एंसर में रही होगा चलिए दोस्तों अगले सवाल कितब बते हैं कुस्टन नमर टेन देखिएगा दोस्तों यह आप्सन से बनेगा दो कर्मानुपाद संख्यां ग्याद किजिए जिन में पहले अंका तिन गुना दूसरे अंके दूगने से पांच अधिको यह आप यह दोस्तों यह प्लस पांच यह पांच अधिक है यह इसका उप्सन को से सही होगा एंसर का का चलिए दोस्तों आगे देखते हैं आप कि यह कुश्यन नमर एलेवन देखिए दोस्तों कुस्टन नमर 11 कह रहा है कि मीना ने बैंक से 2,75 रुपया का कार लोन लिया उसने वर्स में पूरा भुक्तान का दिया बुठान कते समय उसने पुराना स्कूटर तता तीन लाख 25,000 रपे बैंक को आदा के स्कूटर का कुल मुल्या बहुत अच्छा कुछ उसने देखे गाट तो सबसे पहले हम इसका नेकालते हैं एमांट ठीक है दोस्तों चलिए यह आर इंटू टी यानिके देखिए आर इंटू टी यानिकी बराबर एसाइ होता है कि यह एसाइ कितना होगे दोस्तों 24 अर्टिया 24 आया मांट क्या हो दोस्तों ए पी प्लस एसाइ है निके 100 प्लस 24 यानिकी यह होता है 124 यह मैं बता रहूंग आप तो मौकी कर सकते हैं जैसे कि यह 24 हुआ तो यह बराबत है 124 तो 124 का वेल्यू दिया हुआ देखिए 124 नुद दो लाग पच्चतर हजार निकालना हमें यह दिया हुआ 100 का वेल्यू सुरी दोस्तों यह 100 का वेल्यू दिया हुआ यह मुल्दा ना इसलिए मुल्दा हंडेड होता है तो हंडेड का वेल्यू दिया हुआ हमें तो अब निकालना 124 का वेल्यू यह यह कि एमांट हमें निकालना दोस्तों तो यह हो ज जिए गा दिए कटने के बाद दोस्तों आएगा आपका एक गुना की जिए गा तो एक किशाणा यह ूटirs तो इसन बाना काएगा का यही तीन लाइंट 25 रूपय कैस दे दिया निकि वो तो वह कर्ज पूरा अदा होगे तो दोस्तों देखेगा तीन लाख एक्तालीस हजार देना था उन्होंने तीन लाख पैतिस जार दे दिया तिक स्कूटर भी आते स्कूटर इसको रेट घड़ा देंगे यह स्कूटर का रेट आगिया छे हजार रुपय यहां छे हजार यदि तीनो नल एक साथ भोल दिया तो इस टैक को कितने घंटे में भरा जा सकता है वाए जो है बदर तो किलिक सकता है टोटल इसका तंकी च्छमता देखे क्या हो जञगा चार लीटडर ये दो लिटर स्केलसिन लेंगे तो ये एक यानिके 20 लिटर टंकी के छमता है दबलते तीनों खोल दिया है दोस्तों जब तीनों खोलेगा तो देखे कितना काम करेगा ये भरेगा 4 ये 2-6 ये तो खाली करने वाला मानस यानिकि 4-2-6 और एक घड़ेगा यानिके 5 यानिकी टोटल छमता 20 है उस पर 5 उनिट काम होगा तो ये कितने जल दे चार घंटा में भरेगा भरेगा इसलिए क्योंकि ये मानस में नहीं आ रहा अगर यहाँ पर मानस में आता इसको जोडने बाद मानस में मान लिए यहाँ पर 7 रहता चार में 2 छे हुआ और 7 घटाते तो कितना मानस वन आता तो वो मानस खाली करता लेकिन प्लस में यानिकी भरेगा 4 घंटे में भर दे गटनके को चलिए देखिए अगला सवाल कोसर नमा 13 बहुत अच्छा सवाल है इससे आप बढ़ें से देख लीजिए एक बाद अनिल ने 6 पर परती अंडे के दर से 100 अंडे खर दे उसने 25 अंडे 10 परशंद लाब पर 25 अंडे 25 परशंद हानी पर तदा बचे हुए अंडे 50 अंडे 20 परशंद लाब पर बेचे आए बताए अनिल को कुल कितने पतिस्त लाब हो देखिए दोस्तों इससे मैं सौर्ट्रिक से बता रहा हूँ आप जो ये 25 अंडे है फिर 25 अंडे है फिर 50 अंडे है ये टोटल सौंडे हुए इसको रेशियो में बदल लीजिए एक रेशियो एक रेशियो दो आप कहरा देखिए दोस्तों पहले 25 अंडे है पहले 25 अंडे है दस परसंड यानिकि इससे 10 परसंड लाब पर पलस इससे 25 परसंड हानी पर 25 परसंड हानी यानिकि मैनस 25 पलस इससे 20 परसंड लाब पर यानिकि 20 परसंड लाब पर देखें दोस्तों नीचे क्या लिखते हैं total लिखते हैं 2, 1, 3, 1, 4 यानिके total पर ठीक है दोस्तों चलिए यह हुगी है 10 Plus minus 25 Plus 40 बटा देखें दोस्तों इसे जब हम करेंगा 40 दिस 50 पचास में 25 जयाँ दोस्तों तो 25 बटा 4 यानिके 6 पुर्ना यानिके 6.25 पर्शन्ट जिए दो तो 6.25 पर शन्स लाव होगा लाव इसलिए होगा क्योंकि यह पलस में आता है तो हाँ नहीं होता है ठीक है दोस्तों चलिए यह 14 नम्र देखा संख्या गुना और यह उता है ना दोस्तों तो 36,200 है पलस 15 गुना 33 फाइफ फाइफ जीरो बटा टोटा संख्या जोड़ती है बारा दस पंदरा दस कितना है वो पचीस हम लोग जब निकालते हैं और स्थ टोटा से जोड़ते हैं दोस्तों तो इसे अब जब गुना किजिए दोस्तों तो गुना किजिए यह क्या हुगिया थ्री 6,200 एक जिरो और हुगिया प्लस 15 से गुना किजिए जीरो 15,75 के 5 हाथ में 7 फिर 75 रसाथ बिरासी के 2 हाथ में 8 बज़ती है पैतालिस आठ तिरपन के 3 हाथ में 5 पैतालिस और 5 पचास यह इतना होगा बटा पचीस जब इस साफ करेशन की जिए दोस्तों तो आप आएगा 34,610 रुपय यहां दोस्तों इतना आगर जो कि option B में है यहिंसका answer होगा चले दोस्तों आगे दिखते हैं question number पंद्रह देखे दूस्तों पंद्रह कुछस्टर नमर्ब 15 में क्या कहता है दूस्तों अपने चार विशे में 67, 69, 78 अंग पराप्त किये उससे अपने पांचवी विशे में कितने अंग पराप्त करने चाहिए ताकि उसके और सतंकों का ऐस्ती हो जाए जी हाँ दोस्तों देखे चार विशे में यानि कि पहला विशे देखे 67, 69, 70 और 88 इतना अंग पराप्त किया दोस्तों 4 विशे में ठीक है अब 5 विशे में देखिए total 5 विशे है कितना लाइकि उसका आश्वाद 80 हो जाए तो total कितना होगा दोस्तों 400 400 होगा दोस्तों ये कितना प्राप्ट किया इतना देखिए 9, 8, 7, 16, 8, 24, 8 32 को दो हाथ में 3 6, 6, 12 12, 3, 15, 15, 17, 22, 18 दोस्तों 332 हो गया तो यह 400 में हम 302 घटा देंगे तो पांच वाव इसे में उसे 98 मार्क्स लाना होगा ताकि वो देखिए कोसे नमस 16 कोसे नमस 16 देखिएगा दोस्तों एक यातरी ने बस में यातरा करते वे पाया कि 35 विद्धुत खंबे एक में पार कर लेता है है दो खंबो के बीच की दूरी 50 मेटर हैं तो बस कि रफ्तार कितनी हैं देखिए दोस्तों यह चाहरा कि एक मिनट मैं 35 खंबे देखिए 35 खंबे एक कंब असर를 अचितनी है दूसरे खंबे और किदें तीसरे और पचास मीटर दूरी है हरे खंबों के बीच के दूरी है तो यह 35 खंबे गिनते हैं तो पचास मीटर देखिए दोस्तों यह 34 गुना कितने दूरी तै करेगे 34 गुना 50, 60 सकंद में देखिए 34 इसलिए क्योंकि 35 गुना तो जब इसके पीछे तो कोई डिस्टेंस नहीं है न दोस्तों पहला खंबा गिना यहां से इसके बाद यहां से यहां तक आता है तो इसे तरह यह तो टोटल 35 खंबा लेकिन डिस्टेंस तो 34 गुना 50 तब इससे जब करेंगा तो यह आए आपका अगे देखते हैं दोस्तों आपको यह हमें निकालना है किलो मिटर प्रति आठारा वटा पांच से गुना कर देंगे यह चैसे तीन बार में आई यह कड़ेगा पांच से पांच तीया पंदरा पांचों के भी तीजा जब बारक दो हात में एक तिन तिया नौर एक एक सो दो किलोमेटर प्रति घंटा जबका ओप्सन बी में है देखेंगा दूस्तों आगे है कुस्टन नमर सत्रा जी हाँ सत्रा नमर देखें अमन और अजे एक दिवार को 9 दिन बार दिन पूरा करते हैं यदि वो दोनों मेरे कार करें तो वो कितने दिन में इसे पूरा कर सकेंगे इसे देखें सौर्टिक में बानाना सीधा सीधा सीधी 9 इंटू 12 इन दोनों को जोड़ दीजिए यह हो गया 21 तो इसे काटिए गा तीन से साथ और में तीन से तीन बार में यानि कि 36 बटा सेबन थर्टे सिक्स बटा सेबन यानि कि 5 पुनांग एक बटा साथ जो की आप्शन ए में है इसका सही एंसर होगा देखिएगा दूस्तों कुस्टन नमर एट्टीन से सबसे अच्छा तरीका हुआ कि आप इसे याद रख लें कि कितने अभाई संख्या होते हैं चुले कुशनन नियंटीन देखते हैं आप वंस से लिए घृत्टी तक याद रखे लें फिर 50 अचल्यम नमर एकology ल смог कुंअठ कर दो इसवा कि इसका इस कुल्सक्राव… के देखे दोस्तों दो संख्याओं का गुननफल डिया दियह दोускह गुननफल क्या होता है देखे फस्ट इंटू बड़ाबर होता है एससीएफ टू एससीम निकलने बुला दोस्तों दोसीम इसे देखे देखे तेरश दोर Val इसे काटिएगा दोस्तों 13, 26 9, 98 हुआ 13, 91 72 हुआ 13, 65 78 36, 78 फिर दोसे काटिएगा 13 बार में 26, 15, 7 1378 LCM इसका 1378 रहगा जो की option number C में दिया हुआ देखिए अब अगला से वार question number 20 में 20 नमबर देखिएगा दोस्तों मैं कुसिस करता हूँ यहीं पे यह दिया हुआ A square minus B square भागा है यानि की A plus B बराबर 25 है उसता A minus B देखिए इसे मैं direct कह सकता हूँ 25 ही अंसर होगा इसलिए देखिए A square minus B square यानि क्या होता दोस्तों A minus B A plus B और नीचे A plus B दिया हुआ है बराबर 25 यह A plus B A plus B तो कड़ेगा तो A minus B कमान क्या होँआ 25 यानि की जो की option C में दिया हुआ यहीं अंसर होँआ आशे ले इतना है दोस्तों फिर मिलतें आगरे क्लास में झाल झाल